नमस्कार दोस्तों, मैं Rohit Shukla एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Gayatri education classes में। आप सबको याद होगा हम लोग CSIR NET JRF mathematical science में COMPLEX ANALYSIS की लेक्चर सीरीज चला रहे हैं 2023-24। आज हमारा लेक्चर नंबर 3। चलिए आज हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सीखने वाले हैं। मैं पहले ही शुरू में ही कई लोगों को ये बात बता देना चाहता हूँ। आज हम सबसे इंपॉर्टेंट एक बात जो मैं लास्ट में सिखाने वाला हूँ वो है हमारा second order, second order partial derivative test. ठीक, क्वेश्चन के साथ सीखेंगे बच्चों पार्शियल डेरिवेटिव टेस्ट, ताकि हम किसी भी क्वेश्चन का मिनिमम या मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट कर पाए। और साथ में हम कुछ अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस देखेंगे और कॉन्सेप्ट देखेंगे कि किस तरीके से आपको COMPLEX ANALYSIS के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। ठीक, पहले क्वेश्चंस लिखेंगे, क्वेश्चंस में यूज होने वाले कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे, फिर उन्हें सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। पहले, सबसे पहले आपके सामने एक क्वेश्चन सामने लिखा हुआ बच्चों, जरा ध्यान से पढ़िए। ठीक, number of values of z, z यानी complex number, number of values of z, चाहे वो रियल हो चाहे वो कॉम्प्लेक्स हो, which satisfies the equation this and this। हमें दो इक्वेशन दी हुई है बच्चों और हमें यह बताना है कि z की कितनी वैल्यूज इन दो इक्वेशंस को सेटिस्फाई कर सकती है। ठीक, देखिए तो इसके सॉल्यूशन पे बात करते हैं। सबसे पहले इसके सॉल्यूशन पे कैसे बात करेंगे सर? देखिए सबसे पहले तो यदि मैं लिखूं तो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं क्या, मैं यहाँ पे लिख सकता हूं 1 और z की पावर में यहाँ पे लिख सकता हूं 18 minus one is equals to zero और अपॉन में भी एक टर्म लिख दे रहा हूं z minus one. ठीक, समझने वाले समझ गए होंगे कि क्या किया है। मैं बताता हूं आपको क्या किया मैंने, ज्यादा वरना आप लोग टाइम वेस्ट मानेंगे इस चीज को। बेटा क्या आपको यहाँ पे एक जीपी दिखाई दे रही है क्या? जरा ध्यान से देखिए, क्या आपको सपोज मैंने इसको बोला कि ये मेरे पास इक्वेशन नंबर 1 है बच्चों, ठीक, ये मेरे पास इक्वेशन 1 है और ये वाली चीज मेरे पास इक्वेशन नंबर 2 है बच्चों। ठीक, इन दोनों इक्वेशन को यदि गौर से देखो तो बेटा ये एक जीपी है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन या फिर ज्योमेट्रिक सीरीज भी कहा जाता है। अब देखिए तो ये जो फॉर्मूला है उसी का कैसे आया, मैं आपको जल्दी से वो बात बता दे रहा हूं। यदि सपोज मेरे पास एक ज्योमेट्रिक सीक्वेंस हो, है, मैं आपको सारी बातें याद दिला दे रहा हूं। ज्योमेट्रिक सीक्वेंस, सबसे पहले हम किस पे बात करते हैं बच्चों, ज्योमेट्रिक सीक्वेंस कैसे काम करती है। Suppose first term A one, second term A two, third term A three, ठीक, and fourth term A four, dot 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 up to A N. ठीक, मैं एन टर्म्स की एक ज्योमेट्रिक सीक्वेंस पे बात कर रहा हूं बच्चों। ठीक, जहां पे हमें अच्छे से पता है कि ए वन को हम लिखते हैं ए, ए टू को हम लिखते हैं ए आर, ए थ्री को हम लिखते हैं A R square, A four को लिखते हैं ए आर की power cube, dot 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 A N को हम लिखते हैं ए आर की पावर एन माइनस वन। क्या इतनी बात समझ में आई? ये हमारे पास सीक्वेंस है। अच्छा, ज्योमेट्रिक सीक्वेंस होती कौन सी सीक्वेंस है बच्चों? तो याद रहे जिसके हर टर्म का जो रेशो है, हर टर्म का जो रेशो है वो कांस्टेंट होना चाहिए। रेशो क्या होना चाहिए बच्चों? कांस्टेंट होना चाहिए। और इस कांस्टेंट रेशो का ही नाम होता है कॉमन रेशो। क्या बुलाते हैं हम उसे? कॉमन रेशो। आपने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन या अरिथमेटिक सीरीज का नाम सुना है, जिसमें हम निकाला करते थे कॉमन डिफरेंस, यानी कि second term minus first term करो, चाहे third term minus second term करो, चाहे fourth term minus third term करो, तो वहां पे सारे डिफरेंस सेम आते थे, तो हम उस कांस्टेंट नंबर को कॉमन डिफरेंस के नाम से बुलाया करते थे। यहाँ पे किन्हीं भी दो टर्म का, यानी कि सर कहना क्या चाहते हैं, कहना ये चाह रहा हूं कि यदि जिस दिन मैं करूंगा A two upon A one, A two upon A one करो, चाहे ए थ्री अपॉन में ए टू करो, चाहे ए फोर अपॉन में ए थ्री करो, बेटा ये सारे के सारे एक कांस्टेंट नंबर लाएंगे, है ना। जब मैं इनको डिवाइड करूंगा तो एक कांस्टेंट नंबर मुझे मिलेगा, ठीक। वो कांस्टेंट नंबर का नाम हमने क्या रखा? कॉमन रेशो। क्या रखा? Common ratio. जब कोई सीक्वेंस इस तरह का रूल फॉलो करती है, उस सीक्वेंस को बेटा कहा जाता है ज्योमेट्रिक सीक्वेंस। क्या इतनी बात आपको समझ में आई सर? लेकिन आज भी मैंने देखा कई लोग इन बातों को लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि सर ये ए वन की जगह ए कैसे आ गया, ए टू की जगह ए आर कैसे आ गया। तो जरा देखिए, पहले तो मैं आपको यहाँ पे जरा सा एक बात चेक करवाना चाहता हूँ कि क्या कॉमन रेशियो सबका आर है कि नहीं। जरा देखिए, मैं यदि यहाँ पे बात करूँ ए आर अपॉन में यदि ए करूँगा तो बताइए मुझे ए से ए कटेगा, बचेगा कितना? आर। यदि मैं ए आर स्क्वायर अपॉन में ए आर करूं तो ए से ए कटेगा, आर से आर कटेगा, अभी भी क्या आएगा? इन सब का जो कॉमन रेशियो है वो क्या आ रहा है बेटा? आर। यानी कि ज्योमेट्रिक सीक्वेंस तो है। सर आई कैसे ये बता दीजिए, ये भी बता दे रहे हैं। तो देखिए यहां से मैं आपको बताना शुरू कर रहा हूं कि आई कैसे है। सबसे पहले हम पहली वाली टर्म जो हमारे पास ए वन जो लिखी हुई है, मैं ए वन को क्या लेट कर लेता हूँ, ए, ए एज्यूम कर लिया मैंने, ठीक। तो ये ए वन बराबर मेरे पास कितना आ गया बेटा? ए। साथ में जो कॉमन रेशियो है, है ना, जो कॉमन रेशियो है उस कॉमन रेशियो को इसके साथ आपके क्या है ना सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे, किस तरीके से हर क्वेश्चन में कुछ भी यूज हो रहा है। कॉमन रेशियो क्या रिप्रेजेंट करेगा? आर से हम रिप्रेजेंट करेंगे बेटा, ठीक। कॉमन रेशियो हमने क्या ले लिया बेटा? आर ले लिया। अब देखिए हमारे पास पहली टर्म क्या आ गई? ए वन, है ना। ए वन और ए वन की वैल्यू हमने कितनी? ए, ये हमने एज्यूम करी है। Sir second term A R है, कैसे आएगी? तो देखिए क्या आपको ये वाला रेशियो दिखाई दे रहा है, दिस वन, तो A two upon A one बराबर कितना आएगा बेटा? आर आएगा। दिख रहा होगा ये सारे के सारे कॉमन रेशियो जिसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे? आर। अच्छा, जिस दिन मैं ए वन को यहाँ भेजूंगा तो मेरे को यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि ए टू बराबर ही हो जाएगा ए वन आर. अच्छा, यदि ऐसा है तो ए टू बराबर क्या ए वन की जगह ए लिख दूं, क्योंकि ए वन को हमने क्या एज्यूम किया हुआ ए, तो यहाँ पे ए वन की जगह क्या कर दूंगा ए आर। तो क्या तुमने देखा ए टू बराबर कितना आ गया ए आर। उसी तरीके से ये वाला रेशियो दिख रहा होगा बेटा, ठीक, तो ये A three by A two ये भी किसके इक्वल होगा बेटा, उस कांस्टेंट रेशो आर के बराबर होगा, कांस्टेंट नंबर के बराबर। ए टू को जिस दिन इधर भेजूंगा तो ए थ्री बराबर ए टू टाइम्स आर आ जाएगा। हमारे पास ए टू की वैल्यू आ चुकी है कितनी, ए आर, तो मैं ए थ्री और ए टू की जगह क्या लिख दूंगा बेटा, ए आर और इंटू में क्या चल रहा है आर, बेस सेम है, पावर क्या हो जाएंगी ऐड, यहाँ पे वन और यहाँ पे वन, तो वन प्लस वन टू, तो ये ए थ्री बराबर कितना आ जाएगा मेरे पास, ए आर की पावर टू। क्या इतनी बात समझ में आई? इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे कि अगली टर्म यहाँ पे जो मेरे पास लिखी हुई है क्या कि A four by A three, ये भी कितना देगा मेरे को रेशो, आर ही देगा। जिस दिन मैं ए थ्री को उधर भेजूंगा तो ए फोर बराबर कितना जाएगा, A three R. A three की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, तो मैं ए फोर बराबर ए थ्री की जगह क्या रखूंगा, ए आर स्क्वायर और इंटू में क्या चल रहा है R, base same power add, तो ए फोर बराबर ए आर क्यूब आ जाएगा। क्या इतनी बात आपको समझ में आ रही है? इस तरीके से हम हर टर्म को निकालते जा रहे हैं और जब मैं वापस इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट करूंगा तो ए वन की जगह मुझे क्या सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा बेटा, ए सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा। ए टू की जगह मैं क्या सब्सटीट्यूट करूंगा, ए आर। ए थ्री की जगह क्या सब्सटीट्यूट करूंगा, A R square. A four की जगह क्या सब्सटीट्यूट करूंगा, ए आर क्यूब। सर ये ए एन की जगह A R N minus one कैसे आया, तो वो भी देखिए। मेरा इंटरेस्ट इस चीज में आया कि आप देख पा रहे होगे कि यहाँ पे फोर लिखा है और यहाँ पे क्या लिखा है थ्री। मैं फोर और थ्री को आपस में रिलेट करने में इंटरेस्टेड हुआ, ठीक, रिलेट करना चाहता हूँ। सर रिलेट कैसे करेंगे? मैंने रिलेट किया ए फोर बराबर ए आर, मैं चाहता था यहाँ पे भी फोर आ जाए तो मैं क्या थ्री को फोर माइनस वन लिख सकता हूँ। तो अगली पर आप बोलोगे सर तो इसको भी लिख दीजिए ए थ्री बराबर A R three minus one, तो इसको भी लिख दीजिए सर क्या ए टू बराबर A R two minus one, तो सर फिर इसको भी तो आप लिख सकते हैं ए वन बराबर ए आर की पावर वन माइनस वन। समझ में आ गई बात? तो इस तरीके से हमने ये काम किया। अब जरा गौर से देखना, सेकेंड टर्म थी तो A R two minus one, third term थी तो A R three minus one, fourth term थी तो A R four minus one. तो जिस दिन मैं बात करूंगा ए एन टर्म की तो कैसे लिखूंगा मैं उसको, तो मैं उसको लिखूंगा A R N minus one, जो नंबर यहाँ रहता है वही नंबर यहाँ पर रहता है। तो इस तरीके से ए एन के लिए हमने क्या निकाल दिया, A R N minus one. क्या इतनी बात समझ में आ गई बच्चों? ठीक, तो ये थी हमारी ज्योमेट्रिक सीक्वेंस। ये हमने क्या निकाल दी बेटा, ज्योमेट्रिक सीक्वेंस निकाल दी। इस तरीके से रिप्रेजेंट की जाती है। होप सो आपको ये सारी बातें यहाँ तक क्लियर हो गई होंगी। ठीक, डॉट डॉट डॉट। अब लेकिन सीक्वेंस अलग चीज है बेटा और प्रोग्रेशन अलग चीज है। ठीक, प्रोग्रेशन क्या होता है तो देखिए यहाँ पे बात करते हैं, चाहे प्रोग्रेशन बोलते हो, ठीक, चाहे हम इसे प्रोग्रेशन बोले, चाहे हम इसे आ, क्या बोले, सीरीज बोले, प्रोग्रेशन बोल लीजिए या सीरीज बोल लीजिए बेटा, दोनों एक ही वर्ड है, सिनोनिम्स हैं एक दूसरे के। ठीक, यदि इतनी बात आपको क्लियर है तो जिस दिन A one plus A two dot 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 कहाँ तक ए एन करूंगा तो ए वन की जगह बेटा ए है, ये ए आर है, dot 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 plus ये कितना आ जाएगा बेटा, ए आर की पावर एन माइनस वन, यानी कि मुझे एन टर्म्स का सम निकालना है। तो बेटा सम को रिप्रेजेंट करने के लिए, इनके सम को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने एक वर्ड यूज किया क्या, एस एन। तो एस एन बराबर मेरे पास आ गया A plus A R plus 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 A R की पावर एन माइनस वन। अब मैं आपको इसका डेरिवेशन दिखा देता हूँ। देखिए जितना आप इन चीज़ों के साथ मिलजुल के रहेंगे उतना ही ज़्यादा आप इन चीज़ों को अडेप्ट कर पाएंगे। यदि आपको CSIR NET mathematical science पार करना है तो आपको इन सब चीज़ों का डेरिवेशन की आदत होनी चाहिए। जितना इन्वॉल्वमेंट देंगे आप मैथमेटिक्स में उतना ही आपके लिए बहुत ही अच्छा कार्य होगा वो बात, ठीक। अब देखिए कैसे मैं यहाँ से फॉर्मूला निकालने वाला हूँ। सपोज ये मेरे पास है इक्वेशन नंबर वन, ये मैंने क्या नाम दे दिया यहाँ पे, इक्वेशन नंबर वन। मैंने इस पूरी इक्वेशन में आर का मल्टीप्लाई कर दिया, किसका मल्टीप्लाई कर दिया, आर का। तो ये कैसे दिखेगी, मल्टीप्लाइंग बाय आर। तो देखिए multiplying by R both sides. तो जैसे ही मैं ये काम करूंगा कईयों को याद आ गया होगा सर ये हो जाएगा आर एस एन बराबर ये हो जाएगा सर ए आर, ये हो जाएगा ए आर स्क्वायर, ठीक, डॉट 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 प्लस ये हो जाएगा। देखो जैसे इसमें आर का मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे एक आर आ जाएगा, वो आर की पावर कितनी होगी, वन, माइनस वन और प्लस वन कैंसिल हो जाएंगे। बात समझ में आई। देखो जैसे ही यहाँ पे मैं आर का मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पे वन लिखा होगा, माइनस वन और प्लस वन क्या हो जाएगा कैंसिल, तो बचेगा सिर्फ ए आर की पावर एन। अच्छा एक बात और, ए आर की पावर एन है तो उससे पहले जो टर्म रही होगी वो क्या रही होगी, ए आर की पावर एन माइनस वन। क्या इतनी बात समझ में आ गई। अब मैं सब्ट्रैक्शन कर रहा हूँ, ठीक, मैं सभी टर्म्स को क्या कर रहा हूँ, सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, किससे, पहली वाली इक्वेशन से। सपोज ये मेरी इक्वेशन नंबर टू है, है? मैं पहली इक्वेशन में से दूसरी इक्वेशन को क्या कर रहा हूँ, सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। सबने एलिमिनेशन सीखी है मेरे ख्याल से, तो दिख रहा होगा सर ये पॉजिटिव ए आर है और ये नेगेटिव ए आर। इस तरीके से यहाँ पे भी ए आर स्क्वायर आ रहा होगा तो वो दोनों कैंसिल। इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे ए आर की पावर एन माइनस वन और ए आर की power n minus one cancel, जो बचा उसको लिख दे रहे हैं। लेफ्ट से लेफ्ट माइनस करेंगे तो क्या लिखेंगे, S N minus R times S N, यहाँ पे ये लिखेंगे। यहाँ पे सिर्फ फर्स्ट टर्म बची हुई दिख रही होगी, ये वाली टर्म ए माइनस का, यहाँ पे आपको ये नेगेटिव टर्म हो चुकी है, माइनस का ए आर की पावर एन। क्या इतनी दिखाई दी? यदि इतना दिखाई दिया तो आपको दिख रहा होगा S N can be taken as common, अंदर बचेगा one minus R is equals to, यहाँ से ए कॉमन लिया जा सकता है, वन माइनस आर की पावर एन। क्या इतनी बात क्लियर है? जैसे ही मैं यहाँ से एस एन निकालूंगा तो एस एन मुझे देगा ए वन माइनस आर की पावर एन अपॉन में वन माइनस आर. तो ये मेरे पास sum of n terms of gp के लिए फॉर्मूला आ गया है, जहां पे एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स है, ए क्या है हमारा फर्स्ट टर्म है, ए क्या है हमारा फर्स्ट टर्म है, ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। आर क्या है हमारा common ratio, second term upon में फर्स्ट टर्म, ये हमारा कॉमन रेशो है। दुनिया वाले इसको ऐसे भी लिखते हैं, है ना, जिस दिन माइनस साइन ऊपर और नीचे से कॉमन निकाल के कट कर दूंगा तो ए R की power n minus one upon में आर माइनस वन, दोनों एक ही फॉर्मूले है बेटा। वो अलग बात है कि हाँ आपके टीचर्स ने बताया होगा सर ये तब यूज करो जब ये आर लेस देन वन हो, सर ये तब यूज करो जब आर ग्रेटर देन वन हो, ठीक। हालाँकि देखो दोनों एक ही फॉर्मूले निकाले तो वहीं से दोनों से ऊपर से माइनस साइन कॉमन लिया, आप इसको कहीं भी यूज करोगे तो हर जगह कार्य आएगा। एक चीज और होता है सर ये तो लेस देन वन हो गया, ग्रेटर देन हो गया, r is equal to one पे भी होता है क्या? हाँ होता है। R is equal to one पे यदि देखा जाए, जिस दिन मैं ये वाली, आपको ये वाली सीक्वेंस दिख रही होगी, ये वाली, ठीक, जिस दिन आप इसमें r is equal to one put करो, इसमें आप r is equal to one put करके देखो बेटा क्या आ रहा है आपको, तो a plus a plus a plus a plus a सबकी, क्योंकि आर क्या हो चुके होंगे वन, और वन की पावर में कुछ भी लिखा हमेशा क्या आएगा वन। तो यहाँ पे जब भी ऐसा होगा तो a plus a plus a plus dot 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 a इस तरीके से आ रहा होगा। इन सबको प्लस करोगे तो बेटा क्या आएगा एन टाइम्स ए, यानी कि ए को कितनी बार ऐड किया है वही उसका फॉर्मूला आ जाएगा। तो जब r is equal to one होता है तो एस एन का फॉर्मूला हो जाता है एन टाइम्स ए। क्या इतनी बात समझ में आ गई? इस तरीके से निकाला जाता है जहां पे आर बेटा कॉमन रेशो है, तो common ratio less than one, greater than one और इज इक्वल टू वन के लिए इस तरीके से फॉर्मूला यूज होता है। पर आप इन जनरल ये वाला फॉर्मूला कभी भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक। यदि इतनी बात समझ में आई तो आप देखिए पीछे वाला क्वेश्चन जरा देखिए, क्या आपको दिख रहा है ये जीपी है? सर कैसे दिखाइए, मैंने जैसे ही किया तो second term z upon one मुझे कितना मिलेगा बेटा, z ही मिलेगा, ठीक। जैसे ही मैं यहाँ पे करूंगा ये वाली टर्म कितना, z स्क्वायर अपॉन में कितना बेटा z है ना, दिस अपॉन दिस, तो भी मुझे क्या मिलेगा बेटा, z ही मिलेगा, ठीक। ऐसे ही आप ये वाली चेक कर सकते हो, z क्यूब अपॉन में कितना बेटा z स्क्वायर, अभी भी आपको क्या मिलेगा, z ही मिलेगा। तो आपके पास जो कॉमन रेशो है यानी कि r की जगह कितना आ गया बेटा z, कॉमन रेशो आपके पास कितना आ चुका है, z आ चुका है। मेरे ख्याल से इतनी बात आप लोग समझ गए होंगे, रियल एनालिसिस में मैंने ये चीजें बताई हुई हैं, ठीक। तो कॉमन रेशो कितना आ गया बेटा, z आ गया। अब जरा ध्यान से देखो तो पहली वाली इक्वेशन के लिए है ना, ये तो रफ वर्क है, यहाँ पे a बराबर कितना बेटा वन है और कॉमन रेशो बेटा कितना है z है। क्या इतनी बात समझ में आई? तो मैंने by using, by using geometric progression का फॉर्मूला है ना, by using sum, sum of n terms of gp, by using sum of n terms of gp, formula हमारे पास ये है, है ना। फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला लिख दे रहा हूं मैं बेटा, ठीक, a इंटू आर की power n minus one upon में आर माइनस वन, यही था formula. By using sum of n terms of gp indicated by S N बराबर इतना, ये फॉर्मूला है, ठीक। हमने इसमें लगाया तो ए हमारे पास यहाँ पे दिख रहा है, ए हमारे पास कितना है वन। अच्छा number of terms sir n में तो नंबर ऑफ टर्म्स लिखा जाता है, जरा काउंट करिए z की पावर कितना है बेटा वन, तो एक से लेके सत्रह तक ये हो गई और एक और टर्म ये हो गई, तो टोटल कितनी टर्म्स अठारह टर्म्स, इसलिए यहाँ पे कितना लिखा हुआ बेटा अठारह, ठीक। समझ में आ गया होगा। आर, आर क्या है हमारे लिए बेटा z है, एन क्या है हमारे लिए बेटा अठारह है, ए क्या हमारे लिए वन है, z माइनस वन यानी कि आर माइनस वन, और इज इक्वल टू में क्या चल रहा है जीरो, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया जीरो। एंड भी तो लिखा है सर, तो एंड लिख दिया। सेम वे में आप देख पा रहे होंगे इसमें जब मैं फॉर्मूला लगाऊंगा तो फर्स्ट टर्म, फिर कितना कॉमन रेशियो अभी भी कितना है z है, और कितनी है टोटल टर्म्स, ये तेरह टर्म्स और ये एक फोर्टीन, तो फोर्टीन माइनस वन अपॉन में बेटा, अपॉन में z माइनस वन और इज इक्वल्स टू ये भी क्या है जीरो है। क्या इतनी बात समझ में आई? जिस दिन ऐसा समझ में आया तो समझ में आ गया होगा सर ये दोनों तो उधर निकल लेंगे, जीरो हो जाएंगे, और वन का मल्टीप्लाई उन्हें कुछ भी चेंज नहीं करेगा, तो बचेगा z की पावर एट्टीन माइनस वन बराबर जीरो, यहाँ पे बचेगा z की पावर फोर्टीन माइनस वन बराबर जीरो। ऐसा करते ही z की पावर एट्टीन बराबर वन आएगा बेटा, और यहाँ पे z की पावर फोर्टीन बराबर भी कितना आएगा बेटा वन आएगा। क्या इतनी बात आप सबको समझ में आ गई? अच्छा, अब इसमें बता सकते हो कि z की क्या वैल्यू रखूं कि वन आ जाए, तो बेटा दुनिया वाले बोलेंगे सर z की दो वैल्यू एक रख सकते हो, एक वन रख सकते हो और एक माइनस वन रखते हो। क्यों? क्योंकि दुनिया वाले अच्छे से जानते हैं, अच्छे से जानते हैं क्या सर कि एनी की पावर में चाहे इवन हो और एनी की पावर में चाहे ऑड हो, दो बातें होती हैं। यदि ऑड रहता है तो आपको अच्छे से पता, और यहाँ पे कैसा नंबर हो, सपोज नेगेटिव नंबर हो तो आता कैसा है नेगेटिव। लेकिन एनी में यहाँ पे चाहे पॉजिटिव नंबर हो चाहे नेगेटिव नंबर हो, हमेशा कैसा आता है बेटा पॉजिटिव आता है। क्या इतनी बात याद है? ठीक, इसमें तो दिक्कत नहीं। सर कैसे? जैसे मैंने कल को बोला माइनस वन की पावर मैं फोर बोल दूं तो भी कितना आएगा बेटा वन आएगा, ठीक। और मैं बोल दूं वन की पावर फोर बोल दूं बेटा तो भी कितना आएगा वन आएगा। तो सेम केस यहाँ पे हुआ, ठीक। तो सेम केस होने का मतलब ये कि चाहे अब दिख रहा होगा 18 भी एक इवन नंबर है और 14 भी एक इवन नंबर है, तो मैं चाहे वन रखूं चाहे माइनस वन रखूं, मेरे को हर बार क्या मिलेगा वन ही मिलेगा। लेकिन इन दोनों में से एक वैल्यू अभी भी गलत है। सर वो कैसे चेक करें? तो बेटा हमेशा क्वेश्चन आपको फंसाने के लिए ही दिया जाता है, चेक करना मत भूलिएगा। एक बार जरा ये जो वन है इस वन को आप इक्वेशन वन और टू में रख के देखिए। जैसे ही आप z की जगह वन रखेंगे तो बताइए क्या हो जाएगा, one plus one plus one का स्क्वायर वन। क्या इन सब का जो एडिशन है कभी जीरो हो पाएगा क्या बेटा? क्या इन सब का लेफ्ट साइड का जो एडिशन है क्या कभी जीरो हो पाएगा वन रखने पे? कभी नहीं हो पाएगा। सेम वे में यहाँ पे बात समझ में आई, यानी कि बचा सिर्फ कौन, माइनस वन। अच्छा एक चीज और चेक कर सकते हो, जिस दिन आप वन को इस जीपी के फॉर्मूले में रखोगे तो दिख रहा होगा वन माइनस वन क्या हो रहा है बेटा, जीरो हो रहा है, ठीक। अच्छा सपोज मान लो सर हमने इसमें रखा भी तो जेड को उधर में भेज दिया, इसमें रखो बेटा, इसमें रखो, बात समझ में आई। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, जीपी के फॉर्मूले में जैसे ही रखोगे तो वन माइनस वन यहाँ पे नॉट डिफाइन का केस आ जाएगा बेटा। कौन सा केस आ जाएगा, नॉट डिफाइन. लेकिन माइनस वन जब आप इन इक्वेशन में रखोगे, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू, क्योंकि हमें किसको सेटिस्फाई करना है, number of values of Z जो कि सेटिस्फाइज कर पाए किसको, इक्वेशन को, इन दोनों इक्वेशन को, तो माइनस वन इकलौता ऐसा आंसर है जो इन दोनों इक्वेशंस को क्या कर सकता है, सेटिस्फाई कर सकता है। क्या इतनी बात समझ में आई? क्योंकि दिख रहा होगा सर एक पॉजिटिव पॉजिटिव नंबर है, उसके बाद सर यहाँ पे एक ऑड नंबर, फिर इवन नंबर, फिर ऑड नंबर, फिर इवन नंबर, तो plus minus plus minus sign आते रहेंगे और सारे कैंसिल होके क्या हो जाएंगे बेटा, जीरो हो जाएंगे। ठीक, चाहे तो रख के आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं। तो हमारे पास z की एक लौती वैल्यू जो इस दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर सकती है वो है z is equals to minus one. तो हमारा आंसर क्या होगा बेटा, z बराबर माइनस वन होगा। ठीक, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। ठीक, मेरे ख्याल से इतना क्लियर हुआ होगा कॉन्सेप्ट, बड़े कायदे से ज्योमेट्रिक सीक्वेंस अप्लाई होता रहता है, रियल एनालिसिस में कई क्वेश्चंस में अप्लाई होती है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा बच्चों। ठीक, हमने ये टॉपिक भी पढ़ा हुआ है। क्वेश्चन क्या है, if z plus z cube is equals to zero, if z plus z cube, याद रखिएगा अभी हमें second order partial derivative test भी सीखना है किसी भी complex number का जब हमें मिनिमम या मैक्सिमम फाइंड करना पड़ता है। ठीक, real part of z less than zero है, real part of z greater than zero है, real part of z is equals to zero है कि z की power four is equals to one है। हमें ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, कैसे, तो देखिए इसका सॉल्यूशन बड़ा सिंपल, ठीक, बड़ा सिंपल। क्या रियल पार्ट ऑफ z लोगों को याद है? मैं याद दिला दे रहा हूं। कैसे सर? याद होगा कि जब भी आपको एक complex number z दिया हो तो उसको लिखने का तरीका होता है x प्लस आई वाई। और मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि जब मैं रियल पार्ट ऑफ z बोलता हूं, यानी कि मैं इसका कौन से पार्ट की बात कर रहा होता हूं, x का पार्ट है ना, x की बात कर रहा होता हूं। और यदि मैं इसके इमेजिनरी पार्ट ऑफ z की बात करता हूं तो मैं एक्चुअली मैं सिर्फ किसकी बात कर रहा होता हूं, y की बात कर रहा होता हूं। ठीक, तो इसे रियल z कहा जाता है, इसे इमेजिनरी z कहा जाता है। इतनी आपको बात पता होगी। और मैंने एग्जांपल में लिख दिया, मान लो minus one plus three iota, और मैंने बोला बता दीजिए रियल पार्ट ऑफ z क्या है, तो आप बोलोगे माइनस वन। और मैं यदि आपसे पूछूं इमेजिनरी पार्ट ऑफ z क्या है, तो आप तुरंत बोल देंगे थ्री। थ्री आयोटा नहीं, सिर्फ कितना बोलेंगे, थ्री। तो इतनी बात मेरे ख्याल से क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अगली बात यह भी है कि यदि किसी का रियल पार्ट जीरो होता था तो मैं उसको कौन सा नंबर बोलता था, प्योरली इमेजिनरी। क्या बोलता था, प्योरली इमेजिनरी। इस तरह का एक क्वेश्चन हमने पिछले लेक्चर में किया भी है। और किसी का यदि इमेजिनरी पार्ट ही जीरो हो जाए तो हम उसको बोलते थे प्योरली रियल। कौन सा बोलते थे, प्योरली रियल बोलते थे। ठीक, इस बात का आपको ध्यान में रखना है। तो देखिए आइए क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले इसके सॉल्यूशन पे बात करें। हमें क्या दिया हुआ है बेटा, उस पर हम बात करेंगे, उसको सिंप्लीफाई करेंगे। Z प्लस z क्यूब बराबर कितना दिया हुआ है, जीरो दिया हुआ है। देखा जाए क्या मैं z कॉमन ले लूं तो मेरे पास बचेगा वन प्लस z स्क्वायर बराबर में कितना आ जाएगा बेटा, ये जीरो आ जाएगा। तो एक एक करके यदि मैं इक्वेट करूं तो ये आ जाएगा z बराबर कितना, जीरो। ठीक, अगली चीज मेरे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन प्लस जेड स्क्वायर बराबर भी जीरो। क्या इतनी बात समझ में आ गई? यदि इतनी बात समझ में आ गई है वन प्लस जेड बराबर भी जीरो, तो यहाँ से क्लियर हो रहा होगा जेड स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा बेटा, माइनस वन। और जैसे ही मैं जेड का स्क्वायर रूट उधर करूंगा तो plus minus under the root minus one.
यानी कि यहाँ से मेरे पास z की और दो वैल्यूज आ गई हैं, कौन कौन सी, कि एक तो सर z बराबर आया है मेरे पास प्लस का आयोटा और दूसरा मेरे पास z बराबर आया है माइनस का आयोटा, क्योंकि याद होगा सबको कि रूट के अंदर माइनस वन हमेशा कौन सी वैल्यू होती है, आयोटा, यानी कि इमेजिनरी यूनिट होती है, इस पर हमने बात करा। ठीक, अब हमारे पास z की तीन वैल्यूज हैं। क्या दुनिया वाले इसको जानते हैं कि सर z बराबर आप इसको लिख सकते हैं zero plus zero times iota. ठीक, अगले पल आप इसको बोलेंगे सर तो इसको भी लिख दीजिए z बराबर कितना, जीरो प्लस वन आयोटा। ठीक, और इसको भी लिखा जा सकता है z बराबर zero plus zero plus minus one into iota. क्या इतनी बात आपको समझ में आई? इसमें दिक्कत तो नहीं? जरा गौर से देखिए, यदि मैं आपसे पूछूं कि बताइए इसका रियल पार्ट ऑफ z कितना है बेटा, तो आप बोलेंगे कितना, जीरो। बताइए इसमें रियल पार्ट ऑफ z कितना है बेटा, आप बोलेंगे अगेन जीरो। और इसमें बताइए रियल पार्ट ऑफ z कितना है बेटा, जीरो। क्या तीनों में आपको कॉमन पॉइंट दिख गया कि तीनों का ही रियल पार्ट क्या है, जीरो है? तो option C will be the right answer. Real part of z zero है जब z प्लस z क्यूब किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है। तो जब ये टर्म जीरो के इक्वल होती है तो रियल पार्ट हमेशा किसके इक्वल होता है बेटा, जीरो के इक्वल होता है। इस तरीके से हमें चेक करना था, ना तो वो लेस देन जीरो होगा ना ही वो ग्रेटर देन जीरो होगा। Z की power four is equal to one हो सकता है क्या? नहीं हो सकता बेटा। देखो ये वैल्यू सेटिस्फाई कर भी दे, लेकिन ये वैल्यू कभी भी सेटिस्फाई नहीं करेगी, क्योंकि जैसे ही इस वैल्यू को इसमें रखोगे तो अच्छे से जानते हो बेटा जीरो की power four is equal to one not possible. बात समझ में आई? जीरो की power four is equal to one कभी भी सही स्टेटमेंट नहीं होगा। तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर टू भी आपको क्लियर हुआ होगा। आगे बात करते हैं, ठीक, आज इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं। ये आ गया अगला इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। कई लोग इसमें आज भी गलती करते हैं। क्या दिया हुआ बच्चों, जरा ध्यान से पढ़ो। Which of the following is a complex number, हमें बताना इन दोनों में से कौन COMPLEX NUMBER है कि नहीं। जरा ध्यान से देखा जाए, ठीक। सबसे पहले मैं सॉल्यूशन ऑफ फर्स्ट की बात करता हूँ, ठीक, पहले वाले की सॉल्यूशन की बात करता हूँ। मेरा पहला सॉल्यूशन है नो, मेरा जवाब है नो, पहला वाला COMPLEX NUMBER नहीं है। सर क्यों नहीं है? तो देखिए आपको याद होगा, इस पे भी हमने चर्चा करी है कि a complex number, a complex number is specified, a complex number is specified by an ordered pair. किसी भी COMPLEX NUMBER को स्पेसिफाई किया जा सकता है किसके रूप में, ऑर्डर्ड पेयर के रूप में। और वो ऑर्डर्ड पेयर क्या होगा बेटा, x कॉमा वाई। और x कॉमा वाई होते ही हम उसे एर्गेंट प्लेन में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक। आर्गेंट प्लेन में यदि रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो आपको याद होगा बेटा ये आपकी रियल एक्सिस नाम हो जाता है, ठीक, और ये आपका इमेजिनरी एक्सिस नाम हो जाता था, ठीक। मेरे ख्याल से इतनी बात सबको याद आ रही होगी, हमने इन सभी चीज़ों पे चर्चा अच्छे से करी हुई है, ठीक। यदि ऐसा है तो कोई भी ordered pair x comma y हमेशा रिप्रेजेंट किया जाता है, और इस x कॉमा वाई को हम क्या बोलते हैं बेटा, z बोलते हैं, COMPLEX number बोलते हैं। तो complex number can be represent on a Cartesian plane, जिसको हम आर्गंड प्लेन के नाम से या फिर कॉम्प्लेक्स प्लेन के नाम से जानते हैं, ठीक। जिसमें अच्छा, जब भी हम COMPLEX number को लिखते थे तो हम उसको कैसे लिखते थे, हम लिखते थे कि ये हमेशा x प्लस आई वाई के फॉर्म में होना चाहिए, जहां पे x और y दोनों ही कौन से नंबर होने चाहिए थे बेटा, रियल नंबर होने चाहिए थे। क्या इतनी बात याद आ गई? लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, जरा गौर से देखिए। यदि मैं यहाँ पे बात करूं फर्स्ट वाले के सॉल्यूशन पे, फर्स्ट वाले के सॉल्यूशन पे तो क्या दिख रहा है, आयोटा की पावर फोर कितना होता है बेटा, वन होता है, और आयोटा की पावर फाइव कितना होता है बेटा, आयोटा होता है, है ना। मेरे ख्याल से याद तो होगा, मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ। ये मैंने लिखा iota, iota square, iota cube, iota की पावर फोर, इसको वैल्यू आयोटा होती है, इसकी वैल्यू माइनस आयोटा होती है, इसकी वैल्यू माइनस वन होती है, है ना। ये माइनस वन इसकी है, इसकी माइनस का आयोटा है, सॉरी ना, माइनस का आयोटा, और इसकी वैल्यू कितनी होती है बेटा, वन होती है। इसमें तो दिक्कत नहीं है। ऐसी आगे यदि बढ़ा दूं, मान लो मैं आयोटा की पावर फाइव, आयोटा की पावर सिक्स, आयोटा की पावर सेवन और आयोटा की पावर एट पे बात करूं तो सेम वैल्यूज हैं। आयोटा माइनस वन है ना, ये माइनस वन है, माइनस वन, माइनस का आयोटा और प्लस का वन। हर बार ये चार चार वैल्यूज रिपीट होती हैं। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से, ठीक। तो देख पा रहे होगे कि आयोटा की पावर फाइव के इतना आता है बेटा, आयोटा आता है, इसमें तो दिक्कत नहीं है। अच्छा सर, तो आप क्यों बोल रहे हो ये नो क्यों नहीं है? क्योंकि याद होगा बेटा, पहला वाला नंबर x को रिप्रेजेंट करता है, दूसरा वाला नंबर y को रिप्रेजेंट करता है। जहां x तो रियल नंबर है, लेकिन y किसी भी हालत में रियल नंबर नहीं है। क्या इतनी बात समझ में आई? X तो रियल नंबर है पर y हमारा रियल नंबर नहीं है। दूसरी बात आपको याद होगा, किसी भी COMPLEX number z को जिसको मैं x कॉमा y के रूप में रिप्रेजेंट करता हूं, उसको मैं कैसे लिखता हूं बेटा, उसको मैं लिखता हूं x प्लस फिर अपने तरफ से i देता हूं और उस दूसरे रियल नंबर y को लिख देता हूं। इस केस में, इस केस में है ना, इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो इसको मैं कैसे लिखूंगा बेटा, पहले मैं इस वन यानी कि x को लिखता हूं, फिर प्लस लगाता हूं, फिर अपने तरफ से i देता हूं, फिर इस दूसरे नंबर आयोटा को लिखता हूं। तो अगेन दिख पा रहा होगा ये इस तरीके से बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि x और y दोनों कैसे नंबर होने चाहिए, रियल नंबर होने चाहिए। कई लोग एक बात सोच सकते हैं, बिल्कुल हो सकता है कि सर मैं इसको सॉल्व कर सकता हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं उसका भी रीज़न बता दे रहा हूँ कि सर कई लोग ये बात बोलेंगे कि यहाँ पे वन लिख दीजिए प्लस सर ये आयोटा इंटू आयोटा लिखा हुआ है, यदि ऐसा है तो वन प्लस ये हो जाएगा सर आयोटा का स्क्वायर, और ये हो जाएगा वन प्लस आयोटा का स्क्वायर होता है सर माइनस वन, तो प्लस वन माइनस वन कितना हो गया सर जीरो, और सर जीरो तो COMPLEX number होता है, जीरो तो COMPLEX number होता है, और सर जीरो तो रियल नंबर भी होता है। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। यदि ऐसा है तो मैं ये भी तो बोल सकता हूं बेटा कि जीरो का मतलब तो हमने लिखना सीखा है zero plus zero iota, zero का मतलब तो हमने सीखा है जीरो प्लस जीरो आयोटा, और जीरो इसके भी तो इक्वल है। जीरो को हमने अभी आपने जो जादू करके दिखाया कि one plus iota into iota भी तो लिखा जा सकता है, जीरो के इक्वल ये भी है, जीरो के इक्वल ये भी है, दोनों को मैं इक्वेट कर सकता हूँ जीरो प्लस जीरो आयोटा को, और है ना इसको इक्वेट कर सकता हूँ वन प्लस वन आयोटा को। ठीक, तो दो COMPLEX number इक्वल तभी हो सकते हैं बेटा जब उनका एक्स पार्ट इक्वल हो, यानी कि यहां से हमने साबित कर दिया जीरो बराबर वन, कितनी बड़ी बात कर दी हमने, और वाई पार्ट भी इक्वल हो तो यहां से हमने साबित कर दिया जीरो बराबर वन। क्या इतनी बात समझ में आई? ये दो बातें हमने साबित कर दी हैं जो कि पॉसिबल नहीं है, तो इस बात का ध्यान रहे, इस तरीके के कार्य ना करें। क्या इतनी बात समझ में आ गई? बड़े कायदे से इस बात का ध्यान रखना। अच्छा, एक चीज और मैं आपके ज्ञान के लिए आपको बता दूं, क्योंकि हम COMPLEX एनालिसिस पढ़ रहे हैं। कल को किसी ने आपको बोला रूट ए इंटू बी है और आपको दिया हुआ है कि root A into root B लिखा जा सकता है। बेटा ये प्रॉपर्टी बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें कोई भी आपको सता सकता है। कैसे याद रखना, one of them must be, must be non negative. याद रखिएगा ये प्रॉपर्टी तभी कारगर है जब उनमें से कोई एक नॉन नेगेटिव हो। नॉन नेगेटिव यानी बेटा कम से कम कोई एक पॉजिटिव होना कंपलसरी है, नहीं तो क्या है दुनिया वाले कहेंगे कि ये बेटा सपोज 25 ले लो, 16 ले लो, जो लेना है, रूट 16 है तो सर मैं इसको लिख सकता हूँ minus four into minus four, और यदि ऐसा है तो दुनिया वाले बोलेंगे सर ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा टू आयोटा, और ये भी कितना हो जाएगा बेटा टू आयोटा, सही बात है, और टू आयोटा आयोटा हो जाएगा फोर आयोटा स्क्वायर, जो कि दे देगा माइनस का फोर। देखिए सर हमने एक जादू कर दिया, रूट सोलह बराबर माइनस चार ला दिया। ठीक बेटा, ये कार्य नहीं करना है, दोनों नेगेटिव नहीं चलेंगे, इस बात का ध्यान रहे। जब दो नंबर रहते हैं, मैं सिर्फ दो नंबर के लिए बात कर रहा हूं, we are not talking about three numbers. When in a square root there are two numbers, तो वन मस्ट बी नॉन नेगेटिव, इस बात का ध्यान रखा जाता है, तभी ये प्रॉपर्टी काम की होती है, वरना अच्छे बड़े-बड़े तुर्रम खा भी इस प्रॉपर्टी में हिल जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये काम नहीं करना, क्योंकि दुनिया जानती है कि सर रूट सोलह चार होता है, रूट सोलह चार होता है, इस बात का ध्यान रखना। लेकिन रूट के अंदर जब माइनस सोलह हो तो अगेन ये चीज़ नहीं लिखी जा सकती। फिर इसके लिए मैं दूसरा नंबर लिखता हूँ, वो होता है कितना बेटा, फोर आयोटा। तो ये एक इमेजिनरी यूनिट है और ये एक रियल यूनिट है। इन दोनों बातों का आपको ध्यान रखना बड़ी अति आवश्यक है और ध्यान भी रखिएगा, ये प्रॉपर्टी तभी काम की होती है। ठीक, आगे बात करते हैं।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है हमारे सामने। आज का ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है जिस पे हमें वर्क करना है, ठीक। देखिए क्या है, the minimum possible value of mod z square plus mod z minus three का whole square plus mod z minus six iota का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे दो बातें हो गई हैं कि एक तो मिनिमम पॉसिबल वैल्यू निकालनी है हमें, ऊपर से मॉड्यूलस आ चुका है, तो आपको मैंने बताया है कि हमारा पढ़ने का तरीका क्या है कि क्वेश्चन को देख के हमें जितनी भी प्रॉपर्टीज मिलेंगी हम उन सबको पढ़ डालेंगे। तो देखिए क्या सबको ये बात पता होनी चाहिए, पहली बात कि मॉड्यूलस, फिर हम मिनिमम वैल्यू निकालना सीखेंगे। Modulus of complex number, modulus of complex number, चलिए बात करते हैं modulus of complex number पे, ठीक। कैसे निकाला जाता है बेटा modulus of complex number को z जो है, यदि z कोई COMPLEX number है तो मॉड्यूलस ऑफ z को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, कोई दिक्कत तो नहीं। ये z एक COMPLEX number है तो उसके मॉड को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, modulus of a complex number. और ये रिप्रेजेंट क्या करता है, it represents, it represents distance, it represents distance from origin, distance from origin, ठीक। ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ओरिजिन से डिस्टेंस रिप्रेजेंट करता है, जहां पे मॉड z बराबर, यदि z बराबर बेटा, यदि z बराबर है ना, यदि z बराबर x प्लस आई वाई होता है तो मॉड z बराबर होता है under the root x square plus y square, ठीक। ये कैसे आया ये भी बता दे रहा हूँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है मुझे, ठीक। ये मैंने लिया रियल एक्सिस है ना और इमेजिन एक्सिस दोनों का कॉम्बिनेशन लिया। और सर दुनिया वाले जानते हैं सर z का मतलब होता है coordinate x comma y, x comma y यानी कि बेटा ये x हो गया बेटा और ये क्या हो गया बेटा y हो गया। क्या इतनी बात क्लियर हो गई, यानी कि इतनी जो हाइट है ये y है और यहाँ तक की जो लेंथ है ये कितनी है बेटा x है, ठीक। सेम वे में आप समझ गए होंगे कि सर ऐसे तो यहाँ पे भी ये हो गई है y और ये वाली जो डिस्टेंस है कितनी हो चुकी है x। यदि मैं बात करूं यहाँ पे ओरिजिन होता है, ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स बेटा होते हैं कितना जीरो कॉमा जीरो, जिसको प्योरली रियल या प्योरली इमेजिनरी नंबर दोनों के नाम से जाना जाता है जीरो को। मैं बोल रहा हूं कि यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है मुझे वो फाइंड आउट करनी है। यदि वो फाइंड आउट करनी है तो अगला ही व्यक्ति मेरे से बोलेगा सर ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल है तो मेरे को दिख गया होगा सर कि यदि ये राइट एंगल ट्राइंगल है तो ये मैंने सपोज कुछ देर के लिए क्या लिया थीटा, थीटा लिया है तो थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर है, सामने वाला हाइपोटेनस है, बचा हुआ क्या है बेस है। यदि ये बेस है तो अब मेरे पास यहाँ पे पीजीटी लगा सकता हूँ, यानी कि पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम कैसे लगाऊंगा बेटा, याद होगा कि यहाँ पे ये जो डिस्टेंस दिख रहा होगा आपको, ये मेरे पास x1 और y1 है और ये मेरे पास कौन सा है सपोज x2 comma y2।
डिस्टेंस फॉर्मूला दुनिया जानती है कि sir under the root x two minus x one का स्क्वायर यानी कि x माइनस ज़ीरो का whole square plus y minus zero का होल स्क्वायर, जो कि बदले में सिर्फ दे देता है मुझे x square plus y square. कोई दिक्कत तो नहीं है। और ये ज़ीरो से लेके z तक का डिस्टेंस है जिसको हमने रिप्रेजेंट कर दिया मॉड z। मॉड z यानी कि एब्सोल्यूट वैल्यू बेटा, कौन सी वैल्यू? एब्सोल्यूट वैल्यू। क्या इस बात का ध्यान रहेगा? तो एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब होता है under the root x square plus y square. या फिर सौ बात की एक बात, यदि आपको x प्लस आई वाई लिखा दिख रहा है जिसका मतलब z होता है और मॉड z निकालने को मैं बोल रहा हूँ, तो आप x वाली टर्म का स्क्वायर कर दीजिए प्लस आई के साथ वाली पूरी टर्म का स्क्वायर कर दीजिए, उसका क्या ले लीजिए, स्क्वायर रूट ले लीजिए। ठीक, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। अच्छा, अगले पल यदि मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बोलूं, मैंने बोल दिया थ्री माइनस टू आयोटा, तो अब मैंने बोला ये भी एक complex number z है, तो बताइए इसका मॉड z क्या करूंगा? तो सर अंडर रूट ले लीजिए, x वाली टर्म का स्क्वायर कर दीजिए प्लस y वाली टर्म का स्क्वायर कर दीजिए। अब नेगेटिव का स्क्वायर करो, पॉजिटिव का स्क्वायर करो, बात एक ही है। तो थ्री थ्री जा ये हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा कितना बेटा फोर, और हमें अच्छे से पता है कितना हो जाएगा बेटा रूट थर्टीन। क्या इतनी बात समझ में आई? कोई दिक्कत तो नहीं है। इस तरीके से modulus z distance from origin हमें बताता है, उसका डेरिवेशन आपके सामने है। ठीक, अच्छा अगले ही पल यहाँ पे सर मॉड का z का क्लियर हो गया। मॉड z के ऊपर भी क्या लगा हुआ है बेटा स्क्वायर। तो देखिए मॉड z ये दिख रहा होगा z है, तो मॉड z के ऊपर भी यदि स्क्वायर लगा दूंगा तो स्क्वायर लगाते ही ये जो रूट होगा ये भी क्या हो जाएगा बेटा हट जाएगा, यहाँ पे बचेगा कितना x square plus y square. दोनों तरफ मैंने क्या ले लिया, स्क्वायरिंग कर दी। दोनों तरफ क्या कर दी, squaring, on squaring both side. Suppose ऐसा मान लीजिए कि दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया तो इसके ऊपर स्क्वायर लग गया, तो इसके ऊपर से रूट हट गया, रूट हट गया तो मॉड z का स्क्वायर इस तरीके से लिखा जाता है। कोई दिक्कत तो नहीं, ये बात भी आपकी क्लियर हो गई होगी। ठीक, अगली चीज जो हमें चाहिए वह है मिनिमम पॉसिबल वैल्यू सर कैसे निकालें। ठीक, तो अब देखिए मिनिमम पॉसिबल वैल्यू निकालने से पहले पहले इसको थोड़ा सा सॉल्व करके आपको दिखा दूं। ठीक, फिर मैं पार्शियल ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट सिखाऊंगा आपको। तो देखिए सॉल्यूशन क्या आपको दिख रहा है, मॉड z का स्क्वायर। दुनिया जानती है सर z बराबर होता है कितना, x plus I Y. Z बराबर कितना होता है, x प्लस आई वाई होता है। यदि ऐसा होता है तो बताइए अगले ही पल मैं जब बोलूंगा मॉड z तो आप समझ गए होंगे सर x वाली टर्म का स्क्वायर और y वाली टर्म का स्क्वायर जो i के साथ है उसका स्क्वायर। ठीक, और सर जैसे ही मैं बोलूंगा मॉड z के ऊपर भी स्क्वायर तो आप इसमें से स्क्वायर हटा देंगे, यानी कि x square plus y square. ये मेरे पास पहली टर्म काम की आ गई, मॉड z स्क्वायर की जगह मैं ये लिख सकता हूँ। अगले ही पल मेरे पास एक और टर्म है सर, क्या सर वो दिया हुआ है z माइनस थ्री।
वो क्या दिया हुआ है, z माइनस थ्री। ठीक, मेरे पास z की वैल्यू तो है बेटा, z की वैल्यू तो है, z की वैल्यू कितनी है बेटा, मैं लिखूंगा x प्लस आई वाई और माइनस में कितना लिखा बेटा, थ्री। पहले पूरी रियल टर्म को एक तरफ कर लो, रियल टर्म को एक तरफ करोगे तो x minus three plus I y, तो ये इन दोनों को मैंने लिख दिया। ये मेरा z माइनस थ्री का मतलब ये होता है बेटा। यदि ऐसा है तो जिस दिन मैं z माइनस थ्री का मॉड बोलूँगा तो आप बोलोगे सर अंडर रूट ले लीजिए और x वाली टर्म का स्क्वायर कर दीजिए प्लस i के साथ जो टर्म है उसका स्क्वायर कर दीजिए, ठीक। और जिस दिन मैं z माइनस थ्री का होल स्क्वायर आपको करने को बोलूँगा तो आप इसमें से क्या कर देंगे, रूट हटा देंगे और इसको भी ओपन कर लेते हैं। ये a माइनस बी का होल स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर कितना, नाइन, और माइनस का टू थ्री जा सिक्स एक्स और प्लस का कितना बेटा, वाई स्क्वायर। क्या इतनी बात समझ में आ गई होगी आपको। सेम वे में आपको दिख रहा होगा बेटा वहाँ z माइनस सिक्स आयोटा लिखा हुआ है, ठीक, z माइनस सिक्स आयोटा लिखा हुआ है, उस पर भी बात कर लेते हैं। तो z माइनस सिक्स आयोटा का मतलब सर होता है कितना, z की जगह x प्लस आई वाई लिखूंगा और माइनस का कितना बेटा, सिक्स आयोटा। क्या यहाँ से दिखाई दे रहा है x प्लस और यहाँ से आयोटा कॉमन लेते ही यहाँ पे बचेगा y माइनस सिक्स। ये होता है z माइनस सिक्स आयोटा का मतलब। पर सर हमें तो मतलब है z माइनस सिक्स आयोटा के मॉड्यूलस से, तो बेटा जो x वाली टर्म है उसका स्क्वायर कर दो, अंडर रूट ले लो, ठीक, और जो i के साथ जो टर्म है उसका स्क्वायर कर दो, यानी कि y माइनस सिक्स का होल स्क्वायर। क्या इतनी बात समझ में आ गई। लेकिन हमें तो इसका भी पूरे का स्क्वायर चाहिए, z माइनस सिक्स आयोटा का होल स्क्वायर चाहिए, तो तुम्हें पता है बस सर रूट हट जाएगा, रूट तो हट जाएगा, साथ में इसको सॉल्व भी कर दे रहे हैं एक्स स्क्वायर और a माइनस बी का होल स्क्वायर ओपन कर दीजिए तो वाई स्क्वायर प्लस कितना बेटा थर्टी सिक्स हो जाएगा और माइनस का कितना हो जाएगा टू सिक्स ट्वेल्व वाई। ये मेरे पास होता है z माइनस सिक्स आयोटा का होल स्क्वायर का मतलब। क्या इतनी बात समझ में आई? मैं जैसे ही उसमें वैल्यू पुट करूंगा बेटा, जैसे ही वैल्यू पुट करूंगा तो मुझे दिया हुआ है मॉड z का square plus mod z minus three का whole square plus mod z minus six iota का होल स्क्वायर। ठीक, मैं इनकी वैल्यू पुट कर रहा हूँ। मॉड z के स्क्वायर का मतलब होता है बेटा x square plus y square plus z minus three के होल स्क्वायर का मतलब ये होता है बेटा, मैं लिख दे रहा हूँ x square plus nine minus six x और प्लस का वाई स्क्वायर। और अगले ही पल z माइनस सिक्स आयोटा के होल स्क्वायर का मतलब होता है वो लिख दे रहा हूँ बेटा, ये हमारे पास होता है x square plus y square, ठीक, x square plus y square plus thirty six और माइनस का ट्वेल्व वाई। क्या इतनी बात समझ में आ गई? अब आप देख पा रहे होंगे कि ये जो आपको फंक्शन दिख रहा है ये एक्स वाई के टर्म पे है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ it is a function with variable x and y. क्या बेटा आपको दिख रहा है सर ये जो फंक्शन है ये two valued function है। कौन सा फंक्शन है? two valued function, दो वेरिएबल वाला फंक्शन है, यानी कि दो वैल्यूज के ऊपर डिपेंड होने वाला फंक्शन है, एक x के ऊपर डिपेंड करता है और एक y के ऊपर डिपेंड करता है। तो two valued function का जब मुझे मिनिमम पॉसिबल वैल्यू निकालनी होती है तब मैं पार्शियल डेरिवेटिव टेस्ट लगाता हूँ। ठीक, तो इसके लिए होता है बेटा, यहाँ पे हम अपने टेस्ट की बात कर रहे हैं क्या कि second order Second order partial derivative test for two valued function, for two valued function. ठीक, अब देखिए इसको कैसे लगाते हैं, बहुत ही इजी अप्रोच है, परेशान बिल्कुल मत होइएगा। जब भी आपको कोई two valued function f of x comma y मिले, हम two valued function की बात कर रहे हैं, तो हमारा सबसे पहला काम होता है कि हम उसका पहले तो फर्स्ट पार्शियल डेरिवेटिव निकालें एफ ऑफ एक्स और एक और, अ, पार्शियल डेरिवेटिव निकालें विथ रिस्पेक्ट टू वाई। ठीक, याद होगा इसको कैसे बोलते थे पार्शियल डेरिवेटिव को, del f by del x, याद आ रहा होगा आपको। और इसको क्या बोलते थे, del f by del y. बात समझ आई, partial deri-, uh, partial differentiation with respect to x, partial differentiation with respect to y. और फिर ये जो भी एफ ऑफ एक्स आएगा यानी कि फर्स्ट डेरिवेटिव आएगा उसको किसके इक्वल में डालो, जीरो के इक्वल में, और एफ ऑफ वाई यानी कि, अ, जो पार्शियल डेरिवेटिव वाई के रिस्पेक्ट में उसको भी किसके इक्वल में डालो, जीरो के इक्वल में डालो। इनको जीरो के इक्वल में डालते ही आपको दो वैल्यूज मिलेगी, एक एक्स की मिलेगी और एक वाई की मिलेगी। इन्हें मैं बोल रहा हूं सी, सी यानी ये पॉइंट मिलेगा। कौन सा पॉइंट मिलेगा, इन पॉइंट्स को बेटा कहा जाता है क्रिटिकल पॉइंट्स। कौन सा पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट्स मिलेंगे। कौन से पॉइंट मिलेंगे, क्रिटिकल पॉइंट। यही क्रिटिकल पॉइंट्स आपको बताएंगे कि दिए हुए फंक्शन में वैल्यू मैक्सिमम होगी कि मिनिमम होगी और कहां पे होगी। ठीक, इन्हीं क्रिटिकल पॉइंट पे चेक करना है। ठीक, इन्हीं क्रिटिकल पॉइंट पे आपको फंक्शन की वैल्यू चेक करनी है। फिर से सुन लीजिए, ये जीरो रखने के बाद जो वैल्यूज आएंगी एक्स और वाई की, उन वैल्यूज पे चेक करना है, इन क्रिटिकल पॉइंट्स पे चेक करना है कि फंक्शन मैक्सिमम है कि मिनिमम है। अब वो सर कैसे चेक करते हैं, तो बेटा फिर अगले ही पल हम second order derivative निकालते हैं। ठीक, क्योंकि ये याद है ना second order derivative test है, पार्शियल डेरिवेटिव टेस्ट। तो एफ ऑफ एक्स एक्स क्या बोलते हैं इसको, एफ ऑफ एक्स एक्स। ठीक, और फिर अगले ही पल एक निकालते हैं हम एफ ऑफ एक्स वाई और एक निकालते हैं बेटा एफ ऑफ वाई वाई। ठीक, इसको हम बुलाते हैं आर। ठीक, इसको हम क्या बुलाते हैं आर, इसको बुलाते हैं हम एस और इसको बुलाते हैं हम क्या बेटा टी। बात समझ में आई, हमने इनका नाम रख दिया आर एस टी। कोई दिक्कत तो नहीं है सर। इसको निकालने से क्या होगा, इसको निकालने के बाद एक इंपॉर्टेंट टर्म हम चेक करेंगे, एक इंपॉर्टेंट टर्म चेक करेंगे। उस टर्म को कहा जाता है R T minus S square. क्या कहा जाता है, R T minus S square. आपने पार्शियल डिफरेंशिएशन पढ़ा है। R T minus S square, इसको मान लो मैंने डेल्टा से रिप्रेजेंट किया। किससे रिप्रेजेंट किया, डेल्टा से। डेल्टा से रिप्रेजेंट करने पे यदि ये ग्रेटर देन जीरो आ जाता है, क्या आ जाता है, ग्रेटर देन जीरो, मतलब हम काफी हद तक सक्सेस पा चुके हैं। क्या पा चुके हैं, सक्सेस पा चुके हैं। सर किस तरीके की सक्सेस, कि यदि ये ग्रेटर देन जीरो आ गया तो हमारा काम आसान है, लेस देन जीरो आ गया तो दिक्कत है, पर ग्रेटर देन जीरो आ गया तो मिनिमम मैक्सिमम फाइंड आउट किया जा सकता है। बस कैसे फाइंड आउट किया जाएगा, पहला देखो यदि मेरे को बताना है मिनिमम, मुझे बताना है minimum at C, minimum at C, C यानी कि ये क्रिटिकल पॉइंट पे, तो मेरे को देखना है कि भैया डेल्टा तो पॉजिटिव है ही, डेल्टा तो पॉजिटिव है ही, यदि मेरा आर भी ग्रेटर देन जीरो है, यदि आर भी क्या है ग्रेटर देन जीरो, तो मुझे क्या मिलेगा, मिनिमम एट सी मिलेगा। और यदि मुझे मैक्सिमम कोई बोलेगा कहाँ पे, उन क्रिटिकल पॉइंट सी पे, तो मेरा डेल्टा तो पॉजिटिव होना चाहिए, बस आर मेरा क्या हो जाए, लेस देन जीरो हो जाए। पर अभी तो हमें क्या निकालना है बेटा, मिनिमम, अभी तो हमें क्या निकालना है, मिनिमम। तो देखिए अब इसको मैं क्वेश्चन में अप्लाई करके आपको दिखाता हूँ, ठीक। ये देखिए क्वेश्चन कहाँ है अपना, ये रहा क्वेश्चन, ठीक। तो ये बेटा एफ ऑफ एक्स वाई वाला टर्म है, ठीक। सर सबसे पहले तो आप इसका फुर्सत में निकाल दीजिए first derivative with respect to x. तो अच्छा एक चीज और, f of x comma y, इसको थोड़ा और सॉल्व कर सकते हैं। देखो x square plus x square plus x square, कितने एक्स स्क्वायर हो जाएंगे बेटा, three x square plus y square plus y square plus y square, कितने वाई स्क्वायर हो जाएंगे, थ्री वाई स्क्वायर। डायरेक्ट भी कर सकते थे, यहाँ पे सॉल्व किए बिना भी कर सकते थे, पर अब ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक। और क्या दिख रहा है बेटा, ये दिख रहा होगा माइनस का सिक्स एक्स है ना, ये प्लस है, माइनस का सिक्स एक्स, और क्या है बेटा, माइनस का ट्वेल्व वाई, ये दिख गया होगा। अच्छा नौ और छत्तीस से कितना हो गया बेटा, फोर्टी फाइव, इसमें तो दिक्कत नहीं है, ये इतना आ गया हमारे पास। अब मैं सबसे पहले बेटा एफ ऑफ एक्स निकालूंगा, क्या निकालूंगा, एफ ऑफ एक्स, और फिर उसको जीरो के इक्वल में रखूंगा। तो एफ ऑफ एक्स निकालते हैं, बताओ एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो, टू थ्री जा बेटा कितना, सिक्स एक्स, इसको तो करना नहीं है तो जीरो हो गया, बचेगा कितना, माइनस का सिक्स। फिर मैं एफ ऑफ एक्स को किसके इक्वल में डालूंगा, जीरो के इक्वल में डालूंगा, किसके इक्वल में, जीरो के इक्वल में। तो डालते हैं तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस सिक्स को किसके इक्वल में डाला, जीरो के इक्वल में, तो सिक्स एक्स बराबर आ जाएगा सिक्स, और एक्स बराबर कितना आ गया बेटा, वन आ गया। कहती हो समझ में आई। सेम काम हम करेंगे, एक बार हम क्या निकालेंगे, f of y, f of y यानी कि वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करिए तो ये कितना हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स वाई हो जाएगा बेटा, और माइनस का ये कितना हो जाएगा बेटा, ट्वेल्व, बाकी सब क्या हो गया, जीरो हो गया। फिर हम क्या करते हैं सर, हमने सीखा एफ ऑफ वाई को किसके इक्वल में डाल दो, जीरो के इक्वल में डाल दो। तो ऐसा करते ही तो सिक्स वाई माइनस ट्वेल्व बराबर कितना बेटा, जीरो, तो सिक्स वाई बराबर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, तो वाई बराबर कितना आ गया बेटा, टू। तो हमें क्रिटिकल पॉइंट मिल चुके हैं बेटा, हमें क्रिटिकल पॉइंट्स मिल चुके हैं, ठीक। अब इन्हीं क्रिटिकल पॉइंट्स में हमें चेक करना है, आपको अच्छे से पता है। तो क्रिटिकल पॉइंट सी जो हमें मिले हैं वो किस रूप में मिले हैं, वन कॉमा टू, जहाँ पे वन और टू एक्स और वाई की वैल्यूज हैं। क्या इतनी बात समझ में आ गई? इन्हीं पे हमें चेक करना है। चेक करने का तरीका क्या है सर, आपने सिखाया था कि अगले ही पल आपको चेक करना है एफ ऑफ एक्स एक्स, जिसको हमने नाम क्या दिया है आर, जिसको हमने नाम क्या दिया है आर। चलो तो करो एफ ऑफ एक्स एक्स, दोबारा डिफ्रेंशिएट करो, इसको डिफ्रेंशिएट करो तो बचेगा सिर्फ कितना बेटा, सिक्स बचेगा, ठीक। अच्छा फिर हम निकालते हैं क्या बेटा, एस एस मतलब क्या होता है बेटा, एफ ऑफ एक्स वाई। तो एक्स वाली ही टर्म को किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दो, वाई, तो ये कितना आ जाएगा जीरो, क्योंकि यहाँ पे सब वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, तो सारे के सारे क्या हो गए, कांस्टेंट हो गए। फिर हम निकालते हैं बेटा टी, और टी हम क्या होता है, एफ ऑफ वाई वाई, तो वाई को डबल डिफरेंशिएट करो कितना हो जाएगा बेटा, सिर्फ बचेगा कितना, सिक्स। क्या इतनी बात क्लियर हुई? यहाँ से देख पा रहे होगे। फिर सर आपने सिखाया था एक इंपॉर्टेंट टर्म पे ध्यान देना होता है, वो टर्म डेल्टा होती है, जिसका मतलब होता है R T minus S square को चेक करना है कि वो पॉजिटिव आ रहा है कि नहीं। तो देखो आर मेरा क्या है, सिक्स, ठीक, आर और टी, तो देखो डेल्टा बराबर six into six minus zero का स्क्वायर, ठीक, six into six minus zero का स्क्वायर, तो दिख गया होगा सर ये आ गया छत्तीस, जो कि ग्रेटर देन जीरो है। तो अब हमें यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट मिल सकता है, और वो रिजल्ट चेक करने के लिए हमें क्या करना है सर, हमें तो मिनिमम निकालना है। हमें क्या निकालना है, minimum at C, minimum at C यानी कि क्रिटिकल पॉइंट निकालना है। तो उसके लिए सर डेल्टा तो हमारा ग्रेटर देन जीरो है ही, क्या हम आर को चेक करें तो आर हमारा कितना है, सिक्स, और यदि आर हमारा सिक्स है तो हमारे पास आर बराबर सिक्स है सर, वो भी क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, यानी कि हमें इस क्रिटिकल पॉइंट वन कॉमा टू पे क्या मिलने वाला है, हमारा मिनिमम मिलने वाला है। क्या मिलने वाला है, मिनिमम। कैसे निकालेंगे, तो ये जो बेटा फंक्शन दिया हुआ है, जो ये एफ ऑफ एक्स वाई दिया हुआ है, एक्स की जगह वन डालेंगे और वाई की जगह क्या डालेंगे बेटा, टू डालेंगे। क्या इतनी बात क्लियर हो गई? तो एक्स की जगह वन डालो, कितना हो जाएगा देखो, वन का स्क्वायर हो गया वन प्लस, और वाई की जगह टू डालना है तो टू टू जा कितना हो गया बेटा ये फोर, ठीक, अरे यहाँ कहाँ डाल रहे हैं, यहाँ डालना चाहिए ना, तो देखो ये हो जाएगा थ्री, है ना, यहाँ डाल रहे हैं बेटा ना, ये ये रहा फंक्शन, हमने इसको सिंप्लीफाई कर दिया था ना, इसको सिंप्लीफाई कर दिया था, फिर उतने बड़े में कौन डाले, छोटे वाले में डालेंगे, ठीक। तो ये वन का स्क्वायर वन, वन थ्री जा थ्री, फिर ये टू का स्क्वायर कितना फोर, फोर थ्री जा कितना हो जाएगा बेटा ट्वेल्व, है ना, थ्री प्लस ट्वेल्व, इतनी बात समझ में आ गई होगी। और क्या, फिर यहाँ पे माइनस का सिक्स, माइनस का सिक्स, और फिर माइनस का ये कितना हो जाएगा बेटा यहाँ पे ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, और प्लस का बेटा कितना फोर्टी फाइव। <clears throat> तो ये कितना हो जाएगा भाई छः तीन नौ, ये माइनस का चौबीस और प्लस का पैंतालीस, तो चौबीस और नौ ये आ गया हमारे पास, है ना, इक्कीस और नौ तीस, कितना आ गया बेटा ये तीस। हमारे पास टोटल आंसर कितना आ चुका है तीस। तो ऑप्शन में देखते हैं तो बेटा इसका सही आंसर क्या है थर्टी। तो दिए हुए फंक्शन का हमारे पास आंसर आ चुका है थर्टी। इस तरीके से मिनिमम वैल्यू निकाला जाता है by second order partial derivative test. तो होप सो आज आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, ठीक। मैंने आपको सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर दिए हैं, आशा करता हूं कि आप इनको ढंग से पढ़ेंगे, ठीक। तो हमने आज जितने भी कॉन्सेप्ट किए इनको ढंग से revision करिए, और मैंने कई दिनों से एक बात बोली नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और मेरी ये प्लीज़ लाइक करिए। देखिए मैं लास्ट में बोल रहा हूँ, ठीक, लाइक करेंगे तो मेरा प्रोत्साहन बढ़ेगा, मैं आपके लिए ऐसा कंटेंट, ओरिजिनल कंटेंट जो आपके काम का है वो लाते रहूँगा, ठीक। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।